हेलो, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों, AHYAN GANGA के यूट्यूब मंच पर आप सभी का स्वागत और हार्दिक अभिनंदन। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं B.Ed 2020 नोटिफिकेशन, जो द्विवर्षीय जो B.Ed पाठ्यक्रम होता है 2020 से 22 तक का जो पाठ्यक्रम रहेगा उसका नोटिफिकेशन आ चुका है। तो उसकी पूरी डिटेल आज आपको बताई जाएगी, स्टेप बाय स्टेप। क्या योग्यता होनी चाहिए B.Ed के लिए, क्या सिलेबस होगा एंट्रेंस एग्ज़ाम का, कौन सी यूनिवर्सिटी Entrance exam कंडक्ट कराएगी और कब आपकी काउंसलिंग होगी, कब आपका एडमिशन होगा, टोटल डिटेल B.Ed की स्टेप बाय स्टेप आपको बताई जाएगी। तो देखिएगा, स्टार्ट करते हैं। B.Ed द्विवर्षीय पाठ्यक्रम प्रवेश परीक्षा। पहले B.Ed एक वर्ष का भी हुआ करता था, लेकिन बाद में द्विवर्षीय पाठ्यक्रम अब होता है। उत्तर प्रदेश राज्य विश्वविद्यालय एवं उनसे संबंध संयुक्त तथा घटक महाविद्यालयों में शैक्षणिक सत्र 2020 से 22 में प्रवेश हेतु निर्देशिका। देखिएगा, और इस बार एक बड़ी बात यह है कि जितनी भी यूनिवर्सिटी हैं जिसकी संयुक्त Entrance exam होता है यूपी में, हर वर्ष कोई एक यूनिवर्सिटी एग्ज़ाम को कंडक्ट कराती है और इस बार ये जिम्मा मिला है लखनऊ यूनिवर्सिटी को। तो लखनऊ यूनिवर्सिटी इस बार B.Ed entrance exam का आयोजन कराएगी। चलिएगा आगे चलते हैं। जो महत्वपूर्ण जानकारी है वो आपको दी जाएगी। बाकी पीडीएफ बहुत बड़ा है, पूरा नोटिफिकेशन है, देख सकते हैं आप इसको डिटेल से। तो देखिएगा यहाँ पे पाठ्यक्रम प्रवेश के लिए क्या योग्यता रहेगी। B.Ed द्विवर्षीय पाठ्यक्रम प्रवेश परीक्षा में यदि आप भाग लेना चाहते हो तो उसके लिए क्या योग्यता होनी चाहिए वो यहाँ पे दी गई है, शैक्षिक अर्हता। तो देखिएगा शैक्षिक अर्हता क्या होनी चाहिए B.Ed करने के लिए। B.Ed द्विवर्षीय प्रवेश परीक्षा में सम्मिलित होने हेतु न्यूनतम शैक्षिक अर्हता लिखी हुई है। देखिएगा नंबर फर्स्ट, साइंस, सामाजिक विज्ञान, मानविकी विज्ञान वर्ग में सामान्य एवं पिछड़ा वर्ग हेतु न्यूनतम 50% अंकों के साथ विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय की स्नातक उपाधि अथवा स्नातकोत्तर उपाधि बीई, बीई एवं बीटेक में गणित एवं विज्ञान में विशेषज्ञता वाले छात्रों के लिए न्यूनतम 55% अंकों के साथ अथवा उपरोक्त में से उपरोक्त के समतुल्य कोई अन्य अर्हता वाले अभ्यर्थी प्रवेश परीक्षा में सम्मिलित होने हेतु अर्ह होंगे। देखिएगा, यहाँ पे जो योग्यता दी गई है, ध्यान से देखिए, बीएड यदि आप करना चाहते हैं तो बीएड के लिए यहाँ पे स्ट्रीम चाहे कोई भी हो, ये साइंस और एसएसटी, मानविकी विज्ञान मानविकी विज्ञान वर्ग में क्या योग्यता होनी चाहिए। देखिएगा, अगर आपके पास साइंस स्ट्रीम है, आर्ट्स स्ट्रीम है, तो आपके लिए योग्यता क्या होनी चाहिए। पहली बात तो ये कि आपको ग्रेजुएट होना चाहिए, ग्रेजुएट होना चाहिए आपको, ग्रेजुएशन आपने कंप्लीट कर ली हो और वो भी न्यूनतम 50% मार्क्स के साथ में। देखिएगा, 50% अंक आपके होने चाहिए यदि आप सामान्य और पिछड़ा वर्ग से संबंध रखते हैं। यदि आप जनरल और ओबीसी से संबंधित है तो 50% आपका होना चाहिए ग्रेजुएशन में, और यदि ग्रेजुएशन आपने नहीं की है तो स्नातकोत्तर उपाधि आपके पास होनी चाहिए, यानी पोस्ट ग्रेजुएशन आपने किया हो तो देखिएगा, या तो 50% के साथ में आपने स्नातक किया हो या स्नातकोत्तर किया हो, यानी ग्रेजुएशन किया हो या पोस्ट ग्रेजुएशन किया हो, तो आप योग्य माने जाएंगे बीएड के लिए और बीएड की Entrance exam में आप भाग ले सकते हैं, बीएड आप कर सकते हैं। और इसके अलावा यदि बीई व बीटेक में गणित एवं विज्ञान में विशेष विशेषज्ञता वाले छात्रों के लिए जो योग्यता रखी गई है वो रखी गई है 55%, 55% अंकों के साथ अथवा इसके समतुल्य कोई योग्यता होनी चाहिए। तो कुल मिलाकर यदि आप 50% अंकों के साथ ग्रेजुएट हैं या पोस्ट ग्रेजुएट हैं तो आप इसके लिए योग्य माने जाएंगे, अगर आपकी कैटेगरी जनरल और ओबीसी है। इसके अलावा एससी, एसटी और एससी एसटी के लिए छूट भी का भी प्रावधान है, वो आपको बताया जाएगा। आगे चलिएगा, सेकंड पॉइंट, अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति के अभ्यर्थियों हेतु विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय की स्नातक या स्नातकोत्तर उपाधि उत्तीर्ण अथवा गणित एवं विज्ञान में विशेषज्ञता के साथ बीई एवं बीटेक में स्नातक उपाधि अथवा उपरोक्त के समतुल्य कोई अन्य अर्हता वाले अभ्यर्थी प्रवेश परीक्षा में सम्मिलित होने हेतु अर्ह होंगे।
देखिएगा सेकंड पॉइंट यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति, यहाँ पे एससी कैटेगरी और एसटी कैटेगरी के यदि आप अभ्यर्थी हैं तो यहाँ पे आपको केवल परसेंटेज की कोई बाउंडेशन नहीं है। आपका या तो स्नातक होना चाहिए या स्नातकोत्तर होना चाहिए तो भी आप बीएड की प्रवेश परीक्षा में भाग ले सकते हैं। तो देखिएगा, यदि आप जनरल या ओबीसी कैटेगरी के हैं तो आपका ग्रेजुएशन 50 प्रतिशत अंकों के साथ होना चाहिए, ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन। लेकिन यदि आप एससी या एसटी से संबंध रखते हैं तो आपको प्रतिशत की कोई बाध्यता नहीं होगी, केवल आप स्नातक हो या आप स्नातकोत्तर हो, ग्रेजुएट या पोस्ट ग्रेजुएट, तो भी आप इसके लिए अर्ह होंगे। नेक्स्ट देखिएगा, नंबर थ्री पॉइंट, दृष्टिबाधित अभ्यर्थियों को न्यूनतम शैक्षणिक अर्हता में स्नातक स्तर पर पाँच प्रतिशत की छूट दी जाएगी। देखिएगा, जो दृष्टिबाधित अभ्यर्थी हैं उनको न्यूनतम शैक्षणिक अर्हता में स्नातक स्तर पर पाँच प्रतिशत की छूट होगी। देखिएगा, यदि दृष्टिबाधित है तो उसको भले ही वो जनरल कैटेगरी के हों या ओबीसी कैटेगरी के हों तो उनको पाँच प्रतिशत की छूट दी जाएगी। नेक्स्ट चलिएगा, question number sorry question number number देखिएगा, नंबर फोर, तीन नंबर, तीन पॉइंट कंप्लीट हुए, चौथे पॉइंट की ओर चलते हैं। संपूर्णानंद संस्कृत विश्वविद्यालय वाराणसी या उससे संबद्ध महाविद्यालयों में शिक्षा शास्त्री बीएड में प्रवेश के इच्छुक अभ्यर्थी हेतु शैक्षणिक अर्हता का विवरण निम्नवत है। तो देखिएगा, जिन्होंने जो संपूर्णानंद संस्कृत विश्वविद्यालय वाराणसी या उससे संबद्ध महाविद्यालयों में शिक्षा शास्त्री बीएड में प्रवेश के इच्छुक है तो उनके लिए क्या योग्यता है, ये यहाँ पे दी गई है। देखिएगा, न्यूनतम 50 प्रतिशत अंकों सहित संपूर्णानंद संस्कृत विश्वविद्यालय की त्रिवर्षीय शास्त्री परीक्षा या द्विवर्षीय शास्त्री परीक्षा सत्र 1990 तक या विधि द्वारा स्थापित किसी अन्य विश्वविद्यालय की शास्त्री अथवा त्रिवर्षीय स्नातक परीक्षा तीनों वर्ष में संस्कृत सहित अथवा द्विवर्षीय शास्त्री या संस्कृत वैकल्पिक विषय सहित द्विवर्षीय स्नातक परीक्षा सत्र 1985 तक। क्या मतलब है इसका, देखिएगा, यदि संपूर्णानंद संस्कृत विश्वविद्यालय वाराणसी से आप संबद्ध है तो वहाँ पे जो ग्रेजुएशन होता है, जिसको शास्त्री बोला जाता है, वो पहले द्विवर्षीय होता था, अब त्रिवर्षीय होता है। तो द्विवर्षीय या त्रिवर्षीय पाठ्यक्रम जिसने कंप्लीट किया है वो भी 50 प्रतिशत अंकों के साथ, तो वो भी इसके लिए योग्य होगा। वो भी आ, ये जो परीक्षा होगी, पात्रता परीक्षा, सॉरी ये एंट्रेंस एग्ज़ाम जो होगा, तो इसके लिए आ, वो योग्य माना जाएगा। ठीक है, आगे चलिएगा। महत्वपूर्ण नोट भी यहाँ पे दिया गया है। ऐसे अभ्यर्थी जो 2020 में अर्हता परीक्षा में सम्मिलित हो रहे हैं, वे भी इस प्रवेश परीक्षा में आवेदन करने हेतु अर्ह होंगे। ऐसे अभ्यर्थियों को काउंसलिंग प्रक्रिया के पूर्व न्यूनतम अर्हता धारित करना अनिवार्य है, यानी एपियर जो कैंडिडेट्स हैं वो भी अप्लाई कर सकते हैं बीएड के लिए। जो ग्रेजुएशन में एपियर हैं या पोस्ट ग्रेजुएशन में जो एपियर हैं वो अप्लाई कर सकते हैं बीएड के लिए। आगे चलिएगा, देखिएगा यहाँ पूरा लेखा जोखा यहाँ पे दिया हुआ है। बीएड द्विवर्षीय पाठ्यक्रम प्रवेश परीक्षा से संबंधित जितनी भी महत्वपूर्ण डेट है वो सब यहाँ पे दी गई है। देखिएगा, फर्स्ट देखिएगा, ऑनलाइन पंजीकरण की प्रारंभ तिथि। ऑनलाइन पंजीकरण स्टार्ट हो चुका है बारह दो दो हज़ार बीस से, और ऑनलाइन आवेदन की प्रारंभिक प्रारंभ तिथि, ऑनलाइन आवेदन 14 तारीख से स्टार्ट हो चुके हैं। 14 फरवरी 2020 से स्टार्ट हो चुके हैं ऑनलाइन आवेदन बीएड के लिए। और ऑनलाइन आवेदन की अंतिम तिथि देखिएगा, लास्ट डेट है 6 मार्च, लास्ट डेट रखी गई है और 6 मार्च तक आप आवेदन कर सकते हैं बीएड के लिए। विलंब शुल्क सहित आवेदन की अंतिम तिथि, और यदि आप लेट हो जाते हैं तो आपको विलंब शुल्क भी देना होगा और 11 मार्च तक आप आवेदन कर सकते हैं, तो उसके लिए लास्ट डेट होगी 11। प्रवेश परीक्षा की संभावित संभावित तिथि देखिएगा, जो प्रवेश परीक्षा होगी उसकी संभावित तिथि जो है, बीएड प्रवेश परीक्षा जो होगी 8 अप्रैल को कराई जाएगी। लगभग अभी जो संभावित है 8 अप्रैल 2020 को ये एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाएगा। और इसके बाद में देखिएगा, प्रवेश परीक्षा का जो परिणाम है वो 11 मई तक, 11 मई 2020 तक ये डिक्लेयर कर दिया जाएगा। ठीक है, ये संभावित तिथि है। और ऑनलाइन प्रवेश काउंसलिंग प्रारंभ होने की संभावित तिथि, और फिर आपकी काउंसलिंग स्टार्ट हो जाएगी एक छः दो हज़ार बीस से आपकी काउंसलिंग स्टार्ट हो जाएगी बीएड के लिए।
और शैक्षणिक सत्र प्रारंभ होने की तिथि और सत्र आपका स्टार्ट हो जाएगा एक सात दो हज़ार बीस को आपका सत्र शुरू हो जाएगा, द्विवर्षीय पाठ्यक्रम आपका चालू हो जाएगा। अभ्यर्थी का सीधा प्रवेश एवं उनके प्रमाणन की अंतिम तिथि दस सात दो हज़ार बीस होगी। सीधा प्रवेश के लिए दस सात दो हज़ार बीस तक प्रवेश लिए जाएंगे। तो ये पूरा लेखा जोखा यहाँ पे दिया हुआ है बीएड के लिए, तो ध्यान से देख लीजिएगा आप एक बार फिर फिर से रिपीट करके। और प्रवेश के लिए शुल्क क्या लगेगी, अगर आप आवेदन करते हैं बीएड के लिए तो उसके लिए क्या फीस लगेगी। आवेदन के लिए जो शुल्क लगेगा, जो उत्तर प्रदेश के सामान्य एवं अन्य पिछड़ा वर्ग के अभ्यर्थी हैं उनके लिए अगर वो समय से अपना फॉर्म सबमिट करते हैं, फीस जमा करते हैं तो पंद्रह सौ रुपये उनके लगेगा लगेंगे। और यदि वो लेट हो जाते हैं तो पाँच सौ रुपये उनको एक्स्ट्रा देने होंगे, यानी विलंब शुल्क के साथ में उनको लगेंगे टू थाउजेंड, दो हज़ार रुपये उनके लगेंगे। देखिएगा लेट फीस के साथ में टू थाउजेंड और वृद्धि हो जाएगी, तो ये ध्यान रखिएगा। टू थाउजेंड आपको देना होगा। और यदि अनुसूचित जाति एवं जनजाति के अभ्यर्थियों के लिए देखा जाए तो उनके लिए सात सौ पचास रुपये हैं और विलंब शुल्क के साथ में एक हज़ार रुपये। और अगर कोई बाहर के अदर स्टेट के कैंडिडेट्स हैं तो पंद्रह सौ रुपये उनको देने होंगे। और यदि वो विलंब शुल्क के साथ में जमा करेंगे तो टू थाउजेंड उनको देना पड़ेगा। ये फीस आपकी रही, सिंपल समझ में आ गया होगा आपकी। आगे चलते से पाठ्यक्रम प्रवेश परीक्षा जो होगी वो कैसे होगी, तो देखिएगा प्रवेश परीक्षा का प्रारूप कैसा होगा। तो यहाँ पे दो पेपर आपके होंगे, एक ही दिन में आपका एग्जाम कंडक्ट हो जाएगा। दो पालियों में आपकी परीक्षा होगी, फर्स्ट पेपर और सेकंड पेपर। प्रथम जो प्रश्न पत्र होगा वो दो पार्ट में विभाजित है और एक में होगा जनरल नॉलेज, सामान्य ज्ञान, और 50 प्रश्न इसके आएंगे और अंक जो होंगे वो 100 होंगे, यानी दो अंकों का एक प्रश्न होगा, 100 अंक टोटल होंगे। और भाषा लैंग्वेज की अगर बात करें तो लैंग्वेज हिंदी या इंग्लिश में से कोई भी लैंग्वेज, एक लैंग्वेज आप ले सकते हैं, वो भी आपकी 50 अंकों की होगी। और दो अंक प्रत्येक प्रश्न के लिए दिया गया है, यानी टोटल आपकी परीक्षा हंड्रेड मार्क्स की होगी। यानी कुल मिला के सौ अंकों का सामान्य ज्ञान और सौ अंकों का आपका होगा लैंग्वेज, टोटल 200 मार्क्स की परीक्षा होगी, फर्स्ट पेपर होगा और समय इसके लिए दिया जाएगा तीन घंटे, तीन घंटे का समय इसके लिए होगा। और जो सेकंड पेपर है, सेकंड पेपर में क्या होगा देखिएगा, द्वितीय प्रश्न पत्र जो होगा ये भी दो पार्ट में डिवाइड किया गया है। फर्स्ट पार्ट में आपका होगा सामान्य अभिरुचि परीक्षण, जनरल एप्टीट्यूड टेस्ट होगा। रीजनिंग यहाँ पे आपका आएगा 50 मार्क्स और इसके अलावा विशेष योग्यता, यदि आपकी साइंस स्ट्रीम है या आर्ट्स स्ट्रीम है या कॉमर्स स्ट्रीम है या एग्रीकल्चर है तो उसी से आपके प्रश्न पूछे जाएंगे। और ये जो प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे देखिएगा, उसी से आपके प्रश्न पूछे जाएंगे और इसमें जो है 50 क्वेश्चन आपके पूछे जाएंगे आपकी स्ट्रीम से। देखिएगा, जो भी आपकी स्ट्रीम है, जिस भी स्ट्रीम से आप संबंधित हो, साइंस स्ट्रीम, आर्ट्स स्ट्रीम या कोई भी स्ट्रीम, उससे आपके 50 प्रश्न पूछे जाएंगे और अंक होंगे 100 और कुल 200 अंकों की आपकी परीक्षा होगी और तीन घंटे का समय आपको दिया जाएगा। तो कुल मिलाकर अगर लेखा जोखा देखा जाए तो आपके दो पेपर होंगे। फर्स्ट पेपर भी 200 अंकों का होगा, तीन घंटे की परीक्षा होगी और सेकंड पेपर भी आपका 200 अंकों का ही होगा और तीन घंटे की ही आपकी परीक्षा होगी। आगे चलिए देखिएगा, यहाँ पे कुछ भारांक दिया जाएगा, कुछ वेटेज दिया जाएगा और वेटेज किन को मिलेगा यहाँ पे देखिएगा, जो भारांक दिया जाएगा, एक्स्ट्रा जो मार्क्स दिए जाएंगे वो किन किन को दिए जाएंगे। देखिएगा, जो एक्स्ट्रा मार्क्स दिए जाएंगे तो राष्ट्रीय या राज्य स्तरीय अंतर विश्वविद्यालय खेलकूद प्रतियोगिता में भाग लेने वाले अभ्यर्थी को यदि वो इंडिविजुअल आइटम में अभ्यर्थी द्वारा प्रथम स्थान यदि प्राप्त होता है तो प्रथम स्थान पे पंद्रह अंक दिए जाएंगे। द्वितीय स्थान यदि उसने प्राप्त कर रखा है तो दस अंक दिए जाएंगे और थर्ड पोजीशन के लिए पाँच अंक दिए जाएंगे। और टीम में जो अभिनय है, टीम आइटम में, उसके लिए सर्व विजेता चैंपियन सर्वविजेता चैंपियन टीम के सदस्य होने पर पंद्रह अंक और उप सर्व उप विजेता होने पर दस अंक और प्रतिभागी टीम का सदस्य होने पर पाँच अंक आपको दिए जाएँगे। किसी विश्वविद्यालय द्वारा संचालित अन्य महाविद्यालय टूर्नामेंट या क्रीड़ा या खेलकूद प्रतियोगिता में सर्वविजेता चैंपियन टीम का सदस्य होने पर दस अंक दिए जाएँगे और एकल प्रतियोगिता में प्रथम स्थान आने पर दस अंक दिए जाएँगे। तो ये आपको एक्स्ट्रा अंक भी दिए जाएँगे और भी हैं, आगे देखिएगा। नेशनल कैडेट कोर एवं राष्ट्रीय सेवा योजना के अभ्यर्थी, देखिएगा एनसीसी सर्टिफिकेट जिनके पास है, एनसीसी जिन्होंने किया हुआ है, यदि सी सर्टिफिकेट आपके पास है तो पंद्रह अंक आपको दिए जाएँगे और यदि बी सर्टिफिकेट आपके पास है तो आपको दस अंक दिए जाएँगे। आगे चलिएगा। और राष्ट्रीय सेवा योजना के अंतर्गत 240 घंटे की सेवा या दो विशेष शिविर में भाग लेने वाले अभ्यर्थियों को भी दिए जाएँगे पंद्रह अंक। और राष्ट्रीय सेवा योजना के अंतर्गत 240 घंटे की सेवा तथा एक विशेष शिविर में भाग लेने वालों को 10 अंक और राष्ट्रीय सेवा योजना के अंतर्गत 240 घंटे की सेवा करने वाले अभ्यर्थी को पाँच अंक दिए जाएँगे। स्काउट गाइड, स्काउट एवं गाइड अथवा रोवर्स रेंजर्स का राष्ट्रीय पुरस्कार यदि प्राप्त है तो आपको पंद्रह अंक दिए जाएँगे। देखिएगा, पंद्रह अंक आपको दिए जाएँगे। इसके अलावा स्काउट गाइड का राज्यपाल पुरस्कार प्राप्त है तो दस अंक आपको दिए जाएँगे। स्काउट गाइड गुरुपद अथवा रोवर्स रेंजर्स तृतीय सोपान में प्रवीण प्रशिक्षण यदि प्राप्त है तो पाँच अंक आपको दिए जाएँगे। स्वतंत्रता संग्राम सेनानी के आश्रितों को पंद्रह अंक दिए जाएँगे। देखिएगा, पंद्रह अंक दिए जाएँगे फ्रीडम फाइटर से संबंधित जो हैं, उनके आश्रित जो हैं तो उनको पंद्रह अंक दिए जाएँगे। और ऐसे कर्मचारी जो सक्रिय सेवारत या विसैन्यकृत या सेवानिवृत्ति प्रतिरक्षा कर्मचारी हो या ऐसे कर्मचारी के पुत्र या पुत्री के रूप में संबंधित हो या ऐसे कर्मचारी जो अपंग, लापता या मृत प्रतिरक्षा कर्मचारी से उनके पुत्र, पुत्री, पत्नी के रूप में संबंधित हो तो उनको भी पंद्रह अंक दिए जाएँगे। इसके अलावा ऐसे अभ्यर्थी जिनके पिता अथवा पति पुलिस या पीएससी या बीएसएफ या एसएसबी या आईटीबीपी या सीआरपीएफ या होमगार्ड में सेवारत हो या सेवानिवृत्त, अपंग या मृत हो गए हो का प्रमाण पत्र उनके पास हो तो ऐसी स्थिति में भी पंद्रह अंक उनको दिए जाएँगे।
और ऐसी महिला अभ्यर्थी जो विधवा, तलाकशुदा या परित्यागता हो, ऐसे अभ्यर्थी को भी पंद्रह अंक दिए जाएंगे। तो देखिएगा ये वेटेज दिया जाएगा, ये वेटेज रहा। और देखिएगा यहाँ पे जितनी भी यूनिवर्सिटी हैं, टोटल विश्वविद्यालय जिनके लिए ये एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाता है, और यूपी में सोलह यूनिवर्सिटी ऐसी है जो ये पाठ्यक्रम चलाती है। बीएड संयुक्त प्रवेश परीक्षा जो होती है वो सोलह यूनिवर्सिटी से संबंधित होती है और हर साल एक कोई यूनिवर्सिटी इस एग्ज़ाम को कंडक्ट कराती है। और लखनऊ विश्वविद्यालय को ये जिम्मा सौंपा गया है इस बार। और आगे चलिएगा, बस यही आपका ये फॉर्म वगैरह है, ये डिटेल आप देख सकते हैं। बाकी जो मेन जानकारी थी वो आपको डिटेल से दे दी गई है। तो इस तो ये वीडियो आपको कैसी लगी? अगर अच्छी लगी तो लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए और सबसे ज़रूरी जो चीज़ है, हमारे चैनल को, ADHYAYAN GANGA चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और बेल आइकन को प्रेस करिए, जिससे कि लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। जय हिंद।